Hello friends, education fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेकर। तो इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो है आपका जो कि हाल ही में secretariat क्लर्क का जो पोस्ट कोड नौ सौ बासठ का एग्ज़ाम हुआ है, उसके आपको एक प्रोडिक्शन हम बताने जा रहे हैं जो कि कट ऑफ क्या रह सकती है typing test के लिए, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट ऐसे हैं जो हमसे सवाल भी कर रहे हैं कि क्या रह सकती है सर कट ऑफ। और हमने पहले भी एक वीडियो डाला था, जिस दिन आपका एग्ज़ाम था उस दिन हमने एक वीडियो डाला था, कुछ कह रहे थे कि 80 प्लस इसमें कट ऑफ जा सकती है, तो उसमें भी हमने बताया था कि एक जनरल आइडिया था कि 70 के करीब, 75 के करीब आपकी जो कट ऑफ है वो रह सकती हैं। उस टाइम हमारे पास कोई डाटा नहीं था, तो हमने उस वीडियो में भी बहुत से कमेंट करने को कहे थे, तो उसमें भी बहुत से कमेंट आए हैं। कमेंट तो मैं आपके साथ शो नहीं करूँगा, लेकिन हमने एक पोल भी उसी दिन क्रिएट किया था। तो पोल के रिस्पॉन्स वैसे तो हम इसे इतना भी ऑथेंटिक नहीं मान रहे हैं, क्योंकि हो सकता है कि कई लोग एक्यूरेट भी नहीं बताते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप जो आंसर की है वो भी की है, तो लोगों ने यहाँ पे कमेंट किए हैं। हमने एक दिन पहले ये आपका जो पोल है वो क्रिएट किया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसमें कि 50 से कम जिनके मार्क्स है वो 21% लोग ऐसे हैं, और 50 से 60 के बीच में जिनके मार्क्स है वो 27, और 71 से 80 के बीच में 22% है, और 81 से ज़्यादा है 14%, और 60 से 70 के बीच में है 15%। ये टोटल जो डाटा है ये है आपका 1.4 के वोट्स इसको मिले हैं अभी, तो ये एक दिन का ही है। तो 1500 1400 लोगों के करीब यहाँ पे इन्होंने जो है पार्टिसिपेट किया था। तो चौदह चौदह सौ का ये आपका 20, 27, 22 और 14-15% है। तो इसमें एक बात तो क्लियर है कि जो आप यहाँ पे देखते हैं कि 81 से ज़्यादा भी इसमें 14% है, इसको भी हम मान लेते हैं कि ये चलो इतने ज़्यादा कोई भी नहीं है, हम अगर हम इस बात को माने तो तभी अगर 70 से 80 के बीच में जाए तो यहाँ पे भी एक बहुत बड़ा ये नंबर है 22% का, इसे भी हम मान लेते हैं कि इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं जो मानने के लिए हमें तैयार करता है वो है आपका टोटल जो इसमें कैंडिडेट थे जिन्होंने भाग लिया था, तो वो आपको पता है कि 90,000 के जो करीब है एडमिट कार्ड है वो जारी हुए थे। उसमें भी हम मान लेते हैं कि लगभग आपके 20,000 लोगों ने पेपर नहीं दिया है। अगर 20,000 लोग पेपर नहीं देते हैं फिर भी आपके पास 70,000 जो है कैंडिडेट वो बच जाते हैं लेफ्ट। और आपके पास जो टोटल वैकेंसीज है, जो वैकेंसी का नंबर है वो बहुत ही कम है, यानी कि 82 आपके पास टोटल वैकेंसीज है। अब इसमें भी अगर हम बात करें कैटेगरी वाइज, हम आगे जानेंगे कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसीज है, इस पर भी जाएंगे। तो कैटेगरी वाइज में जब हम जाते हैं इस 82 का बहुत ही कम कम आगे बचता है, और यही बात है जो कट ऑफ हाई रहने के लिए इसमें सबसे बड़ा रीज़न है। तो आपको पता है कि इसमें अगर तो हम मान के चले बयासी हज़ार कैंडिडेट ने मान लीजिए कि पेपर दिया है और 82 ही इसमें वैकेंसीज है, तो 1000 में एक कैंडिडेट ऐसा है जिसको ये जॉब मिलने वाली है। फिलहाल उससे पहले typing test होना है आपका, और जिसके लिए वन इज़ टू टेन की रेशियो में सेलेक्ट होने हैं बच्चे। और टोटल जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे typing test के लिए वो आपके वैसे तो वन इज़ टू टेन की रेशियो में होते हैं, यानी कि 820 कैंडिडेट होने हैं, लेकिन हम मान के चलते हैं कि 850 जो कैंडिडेट है वो सिलेक्ट होने हैं। अब किस कैटेगरी से कितने होने हैं और किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है, इस पर बात कर लेते हैं।
तो वैसे तो आपने नोटिफिकेशन में देखा भी होगा कि आपकी जो कैटेगरी है उसमें कितनी वैकेंसीज रखी गई हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जनरल की, तो जनरल की यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा थर्टी वन जो वैकेंसी है वो है, लेकिन इसमें भी आपका ये रहता है कि इसमें शिफ्टिंग होती है, आपको पता ही है। अदर कैटेगरीज जितनी भी होती है, ये यू आर कैटेगरीज है या ई डब्ल्यू एस है, इन सभी से शिफ्टिंग होती है आपकी जनरल कैटेगरी के लिए, और जिस वजह से जो इसकी वैकेंसी है वो कम हो जाती है। यानी कि आप मान के चलिए मिनिमम टू मिनिमम यहाँ पे ये आपकी पाँच छः पोस्ट तो इसमें से कम होनी ही है और ट्वेंटी फाइव पोस्ट जो है वो जनरल के लिए बचेगी। अब इसमें बात कर लेते हैं आगे ई डब्ल्यू एस की। ई डब्ल्यू एस की जो यहाँ पे वैकेंसी है वो दस है। जनरल एफ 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 की यहाँ पे है एक vacancy, S C U R की है सिक्सटीन, बी पी एल की, S C B P L की तीन है, S C W F F की एक है, O B C U R की थर्टीन है, O B C B P L की तीन है, एस टी यू आर की तीन है और S T B P L की एक वैकेंसी है। तो इस तरह से ये आपकी टोटल एटी टू वैकेंसीज रहने वाली हैं। अब इसमें आप देखते हैं कि इसको आप टेन से मल्टीप्लाई करेंगे जब किसी भी कैटेगरी से, जैसे यहाँ पे जनरल की ले लें तो इसको अगर हम टेन से करें मल्टीप्लाई तो यानी कि थ्री हंड्रेड टेन जो कैंडिडेट है वो जनरल के यहाँ पे सिलेक्ट होने हैं। तो अदर कैटेगरी में यहाँ पे आप देखते हैं कि इतने कम कम जो कैंडिडेट है वो जाने हैं। अब आप देखते हैं कि जो नंबर है वो काफ़ी बड़ा है जिन्होंने अप्लाई किया है और जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है। तो इससे जो कट ऑफ है वो आपकी हाई रहने के चांसेस है, ये आपको भी पता है। तो कितनी हाई रह सकती है ये, तो अगर आपके सेवेंटी के करीब, अगर मैं जनरल आइडिया दूँ आपका, तो सेवेंटी के करीब अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप उम्मीद रख सकते हैं। तो एक जो नंबर मैंने सेट किया है जो कट ऑफ रह सकती है कैटेगरी वाइज, वो मैं आपके साथ ज़रूर शो करना चाहूँगा। तो मेनली यही है कि जो आपकी कट ऑफ है वो सेवेंटी के करीब रहने वाली है। और जनरल की अगर मैं बात करूँ टाइपिंग के लिए तो ये हाई तो रहेगी, आपको पता है, क्योंकि इसमें कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो कंपटीशन भी सीरियसली जो है वो ज़्यादा ही रहने वाला है। और अगर एग्ज़ाम के लेवल की बात करूँ मैं तो लेवल भी इसमें मॉडरेट था, ये ईजी लेवल का तो नहीं था और ना ही ये इतना टफ था। तो इसलिए मॉडरेट लेवल में जो आपको पता है कि बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जो प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होते हैं और वही जॉब भी लगते हैं। आप बुरा ना माने इस बात को, लेकिन जिन्होंने अच्छे से प्रिपरेशन की होगी वो जॉब में ज़रूर लगते हैं और कंपटीशन भी उनका ही है। जो नाइन्टी थाउजेंड है उसमें से फिफ्टी परसेंट तो ऐसे हैं जिन्होंने कि एक महीने ही ज़्यादातर तैयारी की होगी, ज़्यादा से ज़्यादा, बल्कि वो भी नहीं की होगी। तो लेकिन जो जॉब में लगेगी उन्होंने काफ़ी समय से तैयारी की होगी और उनके मार्क्स भी अच्छे हैं और वो आपको सोशल मीडिया में भी काफ़ी कम नज़र आएंगे, क्योंकि सोशल मीडिया में आपको कमेंट जैसे हम पूछते रहते हैं कि कितनी कट ऑफ जाएगी या इस तरह से कमेंट करने के लिए भी कहते हैं, तो वो लोग वहाँ पे भी एक्टिव आपको नज़र नहीं आएंगे जो हायर स्कोरर होंगे। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि अगर मैं जनरल की बात करूँ, ज़्यादा बातें ना करते हुए, तो जनरल की जो रह सकती हैं वो आपकी सेवेंटी टू सेवेंटी टू के करीब ये रह सकती हैं आपकी। एग्जैक्ट तो नहीं, नहीं मैं बताऊँगा, लेकिन टाइपिंग के लिए अगर आपके सेवेंटी तक आप उम्मीद रख सकते हैं जनरल कैटेगरी में। अगर आपके सेवेंटी या इससे ऊपर है तो आप तैयारी करें टाइपिंग टेस्ट की।
तो आपकी इसमें होप रख सकते हैं इसके लिए। ई डब्ल्यू एस की अगर मैं बात करूँ तो सिक्सटी एट से सेवेंटी के बीच में अगर आपके मार्क्स है ए आई से ऊपर है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर सिक्सटी एट तक हैं तभी आप इसके लिए तैयारी कर सकते हैं। जनरल डब्ल्यू एफ एफ की एक ही वैकेंसी है, इसमें कुछ भी रह सकती हैं, ज़्यादा इसमें कहा नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी अगर सिक्सटी प्लस अगर स्कोर है किसी कैंडिडेट का जनरल एफ एफ है तो उसके काफ़ी अच्छे चांसेस है। एस सी यू आर में सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सेवन के बीच में टाइपिंग के लिए ये कट ऑफ रह सकती हैं। वैसे हाई भी जा सकती है इससे, लेकिन कम नहीं जाएगी। ये मिनिमम है, इससे नीचे मुझे नहीं लगता है कि इससे नीचे आएगी ये कट ऑफ, क्योंकि आप देखते हैं कि क्लर्क का जो पहले भी वैकेंसी निकली थी उसकी भी जो कट ऑफ है वो काफ़ी हाई गई थी और इसमें भी ये कट ऑफ जो है वो हाई रहने के चांसेस है। S C B P L में ये सिक्सटी टू सिक्सटी टू के करीब इसमें रहने वाली है और एस सी डब्ल्यू एफ में भी एक ही वैकेंसी है, तो अगर सिक्सटी प्लस अगर आपका स्कोर है किसी का तो अच्छी बात है, अगर फिफ्टी प्लस भी है तब भी आप उम्मीद रख सकते हैं। O B C you are में सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी एट के बीच में जो कट ऑफ है वो टाइपिंग के लिए रह सकती हैं और O B C B P L में सिक्सटी वन से सिक्सटी थ्री के बीच में, एस टी यू आर में कैंडिडेट कम होने की वजह से शायद इसमें सिक्सटी थ्री तक ये टच करें, सिक्सटी थ्री से सिक्सटी सिक्स के बीच में रह सकती हैं। और ओ बी सी जो S T B P L है इसमें भी वैकेंसी एक ही है, तो इसलिए इसमें भी फिफ्टी फाइव के करीब अगर किसी का स्कोर है इससे ऊपर है तो उसके काफ़ी अच्छे चांसेस बन सकते हैं फाइनल सिलेक्शन टाइपिंग के लिए। फाइनल सिलेक्शन में अगर मैं बात करूं तो फाइनल के लिए जो कट ऑफ बन सकती है, क्योंकि इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो होगी नहीं आपकी, तो सीधा ही जो टाइपिंग के बाद आपका जो फाइनल रिजल्ट जारी होगा तो इसमें वेरिएशन भी थोड़ी सी कम रहेगी, क्योंकि आपको पता है कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है तो उसमें मार्क्स काफ़ी बढ़ जाते थे और कट ऑफ जो आपकी टाइपिंग के लिए जाती थी उसे कम से कम दस नंबर का गैप पड़ जाता था। और इसमें यह भी है कि जब तक इसका रिजल्ट आएगा तो आपका बहुत से एग्ज़ाम सॉल्व हो चुके होंगे, जैसे आपका जे I T आठ सौ सतारह हो गया, नौ सौ आपका जो नौ सौ उनतालीस हो गया, नौ सौ तीन हो गया, और भी बीच में आपके आते रहते हैं छोटे मोटे एग्ज़ाम्स जो हैं उसमें भी कई बच्चों की सिलेक्शन हो जाती है, तो कई इसमें ज्वाइन नहीं करेंगे अगर, तो इसमें कट ऑफ थोड़ी सी कम जाने के चांसेस भी हैं, मतलब ज़्यादा वेरिएशन नहीं आएगी आपकी टाइपिंग और जो फाइनल आपका जो कट ऑफ है उसमें। तो अगर आपके फाइनल में फाइनल के लिए आप यहाँ पे देखते हैं, क्योंकि इसमें पहले तो टाइपिंग के लिए वन इज़ टू टेन में जाएंगे, लेकिन आपके फाइनल में तो एक ही सिलेक्ट होगा, तो इसमें आपका सेवेंटी फाइव से ऊपर अगर आपका स्कोर है तो आप फाइनल सिलेक्शन की उम्मीद रख सकते हैं जनरल यू आर में। ई डब्ल्यू एस में सेवेंटी टू प्लस अगर आपका स्कोर है तो आप उम्मीद रख सकते हैं। जनरल एफ एफ में आपका सिक्सटी फाइव प्लस आप यहाँ पे मान सकते हैं। एक पोस्ट है ये, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते हैं वैसे। और एस सी यू आर में सेवेंटी प्लस अगर आपका स्कोर है तो आप उम्मीद रख सकते हैं। और S C B P L में सिक्सटी फाइव प्लस आपका स्कोर है तो आप कहीं ना कहीं समझ सकते हैं कि आप उम्मीद रख सकते हैं। S C W F M में ये भी आप सिक्सटी प्लस ले लीजिए। और O B C you are में सेवेंटी वन प्लस अगर आपका स्कोर है, ओ बी सी में कई बार हाई चली जाती है, तो सेवेंटी वन प्लस अगर आपका स्कोर है तो आप उम्मीद रख सकते हैं। बी पी एल में अगर बात करूँ O B C B P L की तो सिक्सटी फोर प्लस अगर आपका स्कोर है तो आप फाइनल सिलेक्शन की उम्मीद रख सकते हैं। एस टी यू आर में सिक्सटी नाइन सेवेंटी ही मान लीजिए आप, इसको भी सेवेंटी प्लस अगर आपका स्कोर है तो आप इसमें भी उम्मीद रख सकते हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो जो बिल्कुल सेफ आपके लिए स्कोर है वो आपका वही है जो मैंने पहले भी कट ऑफ की एक वीडियो में कहा था पहले ही दिन। अगर आपका 75 प्लस अगर आपका स्कोर है तो आपके अच्छे चांसेस है फाइनल सिलेक्शन के भी बन सकते हैं इसमें। सब कैटेगरीज में तो काफ़ी अच्छा स्कोर है 75, क्योंकि आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाता है पेपर जब 200 क्वेश्चन इसमें आते हैं तो लास्ट लास्ट में थक भी जाते हैं अटैम्प्ट करते हुए, तो इस वजह से कुछ एक क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं। तो अगर आपके 75 क्वेश्चन बन रहे हैं तो काफ़ी अच्छा ही स्कोर माना जाएगा आपका। तो इस तरह से अगर आपका इतना स्कोर बन रहा है तो आप काफ़ी उम्मीद रख सकते हैं। बाकी आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको इस इस चैनल पे लगातार जो लेटेस्ट अपडेट्स है या जॉब अलर्ट्स है वो मिलते रहेंगे। तो बाकी मिलते हैं अगली अपडेट के साथ। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।